ITR मतले income tax return file करने का time आ चुका है ऐसे मैं आपका CEA जो है chartered account है आपसे form 16 का demand कर सकता है अगर पहली पहली बार है तो आप सोचेंगे form 16 का मतलब क्या होता है form 16 कहां से मिलेगा और इसका क्या importance है और कैसे सरकार के पास जो आपका पैसा जमा है आपको पता भी रही है कितना जमा है वो सब refund करके अपने bank account में ले सकते हैं तो बहुत important point है वह से दोस्तों अभी season चल रहा है ITR जितना जल्दी है last date से पहले filing कर लिजए ITR के फाइदे नुकसान already में बता चुका हूँ आपको भी मालूम है और अगर आपके tax liability बनता है और आग जमा नहीं करते है तो future में ज इसा बचा हुआ है TDS मतलब tax deducted at source tax जो है पहले ही आपको मिलने से पहले उसे amount पे cut लिया गया अब यह मिलता किसको है form 16 जो नौकरी कर रहे होते हैं खासकर सरकारी नौकरी जो कर रहे हैं उनका form 16 लेना बहुत जरूरी हो जाता है form 16 में पूरा TDS मेंसर रहे का जो आप salary receive कर रहे हैं अगर आपका income जो है मतलब salary इतना है कि आपको tax बनता है तो हो सकता है possibility ज्यादा salary के बाद आपके salary पे TDS पहले ही सरकार काटके रख ले रहा है है और जब आप TDS काटके रखा हुआ है और आप ITR filing करने जाएंगे और आप जो है देखेंगे कि tax liability बन रहा है और जो है वो deduction refund नहीं ले सकते हैं तो सवाल आएगा यह form 16 आएगा कहां से देगा को देखिए जिस भी department में आप काम कर रहे हैं चाहे railway में काम कर रहे हो health sector में काम कर रहे हो education sector में काम कर ठीक उस sector का जो है मतलब कि उस field का या उस department का जो account section होगा उससे जाके contact करिए उनसे demand करिए कि form 16 देगो form 16 देंगे जिसमें आपके salary पर जब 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 चितना amount का TDS कटा होगा वो सब mention होगा जब mention होगा इससे खायदा आपको क्या होगा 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 यह कि सपोज आपका salary इतना है कि आपको जो है tax देना है मतलब tax pay करना है ठीक अब TDS मान लीजे सपोज एक जाम पर लेते कि TDS 30,000 रुपिया आपको पूरे साल में जो है जमा हो चुका है आपके पैन पे लेकिन आपको tax liability बनता है जो पूरा competition होगा पूरा report balance sheet बनाए देखे कितना salary मुझे आ रहा है तो इसके बाद आपको tax जो देना है वो tax liability बनता है 20,000 रुपिया तो ऐसे में 30,000 पहले स payment हो जाएगा और यह सब तभी होगा जब आपके पास form 16 होगा और इसके बाद ITR फाइल करेंगे अब एक सवाल और आता है अपके मन में हो सकता है आएगा कि कोई ऐसा person है जो पैंसर रिसीव कर रहा हो और उसके pension वाले amount पे भी जो है अगर TDS करता है तो ऐसे condition में वो form 16 कहा से मिलेगा तो आप जिस bank में account है जहां receive pension कर रहे हैं उस bank वाले से contact करिए वो आपको form 16 प्रोवाइड कर सकते हैं और आपको help भी कर सकते हैं देखिए friends बात यह है कि अगर आप TDS को claim नहीं करते हैं तो आपको refund नहीं मिलता है और पैसा जो है सरकार के पास परा रह जाएगा सरकार आपसे पैसा लेना तो बहुत तरीके और बहुत आसानी तरीके से चाहता है किसी तरस से जो है ले ले लेकिन जब सरकार से आप वह आपस लेने चलेंगे तो बहुत सारे details fill up करना परेगा बहुत सारे process से जाना परेगा तो ऐसे में TDS के बारे में पूरी जानकारी चा वो दो रए एो पना उता है यह मुठाब आता हैं के यह कयाले दो